सब्सक्राइब कीजिए ब्रिश एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्यान बर्धक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके नमो नारायन मित्रों आज के वेडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि ब्रिशब रासी वालों का 14 जुलाई 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या बदलाब होगा क्या-क्या पडिवर्तन होगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और इस वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंग और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और आज माने का प्रियास करें तो अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं बिस्तार से। कहीं कोई समस्या नहीं हो तो अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका को आप ये भरोसा दें कि आप हर पल हर छण उनका साथ देंगे अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले शमय में आपके प्रेम शम्बंध में कहीं कोई पडेशानी कहीं कोई समस्या नहीं होगा वैसे अगर आपके कामकाज की और देखा जाए तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय अच्छा बीतने वाला है आज के दिन आपके काड़े छित्र में आपकी महिला सहकर में आपकी शहाईता बहुत ज्यादा करेंगी और उनके वजह से आपका जो भी काम अटका था जो भी काम रुका था आज के दिन वो सारा काम पूरा हो जाएगा और आपका काम काज आपका काड़े छित्र बहुत ज्यादा बिहतर और शांदार रहेगा इसके बाद है आपका बैबाहिक जीबन तो बैबाहिक जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय सामान नी रहेगा आज के दिन अपने जीबन साथी से अपने दिल की साड़ी बातें साजह करने का मौका आपको मिलेगा और आज के दिन अपने जीबन साथी से आप बहुत साड़ी बातें करें जो बातें आपके जीबन साथी को नहीं पता हो आपके बारे में आज के दिन वो साड़ी बातें आप उनसे बताएं अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका बैबाहिक जीबन आपका दामपत्य जीबन अगर आपके धन संपती की ओर देखा जाए तो पैसों के द्रिष्टी कौन से आपका शमय शामान नेतोर पे सही रहेगा इसके बाद है आपका स्वास्त मित्रों स्वास्त के द्रिष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा भी तने वाला है आज के दिन आपके बॉड़ी में उर्जा का अस्तर बहुत ज्यादा उंचा रहेगा और इस वजह से आपके श्वास्त में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या नहीं होगा। आज के दिन आपके लिए भाग्य साली अंक है छे यनी की सिक्स। आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है नारंगी और सुनहरा। इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका समय बहतर और शानदार होगा। मित्रों उपाई बहुत ही ज्यादा शामाननी है आज के दिन अशनान ध्यान करने के बाद आपको हनुमान जी की पूजा करनी है बजरंग बली की पूजा करनी है अगर आप ऐसा करते हैं तो आज के दिन आपका समय सानदार हो जाएगा और कहीं कोई पड़ेशानी नहीं हो होगी तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वेडियो को आप हर जगह सेयर कर दें धन्यवाद